प्रश्न पाँच, निम्नलिखित को सिद्ध कीजिए। प्रश्न पाँच का सातवां प्रश्न, तो प्रश्न है कॉस नब्बे डिग्री, कॉस नब्बे डिग्री बराबर एक माइनस दो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री बराबर दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक बराबर दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक। तो क्या सिद्ध करना है हमें? कॉस नब्बे डिग्री बराबर एक माइनस दो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री और बराबर दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक। तो ये तीनों को आपस में बराबर सिद्ध करना है, यानी कॉस नब्बे डिग्री किसके बराबर है? एक माइनस दो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री और दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक, यानी ये तीनों को बराबर सिद्ध करना है। तो यहाँ पे बायां पक्ष हो गया कॉस नब्बे डिग्री, मध्य पक्ष यानी बीच में कौन है, तो एक माइनस दो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री मध्य पक्ष हो गया, और दायां पक्ष यानी बराबर के दायां तरफ हो गया दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक। तो हम सबसे पहले बायां पक्ष लेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे बायां पक्ष बराबर कॉस नब्बे डिग्री। तो कॉस नब्बे डिग्री बराबर क्या होता है? तो कॉस नब्बे डिग्री बराबर होता है शून्य। देखिए कॉस नब्बे डिग्री बराबर क्या होता है? शून्य। तो कॉस नब्बे डिग्री बराबर शून्य, यानी बायां पक्ष कितना आ गया? शून्य। ठीक है, बायां पक्ष कितना आ गया? शून्य आ गया। अब मध्य पक्ष लेंगे, तो मध्य पक्ष, तो मध्य पक्ष बराबर कितना है? एक माइनस दो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, एक माइनस दो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, यह है मध्य पक्ष। तो एक माइनस दो, अब दो जो है साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री के साथ गुना में है, तो दो गुना, अब साइन पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है? तो साइन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो, और कॉस पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो।
तो साइन पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है, एक बटा रूट दो। तो साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है, यानी इसका वर्ग कर देंगे, ठीक है। तो एक माइनस दो गुना एक बटा रूट दो का वर्ग। अब यहाँ पे हो जाएगा एक माइनस दो गुना एक बटा रूट दो का वर्ग है, तो एक का वर्ग एक होगा, एक का वर्ग एक होगा और रूट दो का वर्ग यानी रूट दो गुना रूट दो, दो, तो रूट दो का वर्ग क्या हो जाएगा, दो। तो दो से दो काट लेंगे, यानी कितना आ जाएगा, बराबर एक माइनस, देखिए दो से दो कट गया तो एक बचा, यानी एक माइनस एक क्या आ गया, शून्य। तो मध्य पक्ष भी शून्य आ गया है। अब क्या लेंगे, अब लेंगे दायां पक्ष, तो लिखेंगे यहाँ पे दायां पक्ष। तो दायां पक्ष बराबर कितना है, दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक। देखिए दायां पक्ष में है दो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस एक, तो यहाँ पे तो दो जो है, दो दो क्या है, गुना में है कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री के साथ, तो हम लिखेंगे दो गुना कॉस पैंतालीस डिग्री बराबर होता है एक बटा रूट दो, क्या होता है, एक बटा रूट दो। तो कॉस स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है, यानी एक बटा रूट दो का वर्ग है माइनस एक, इस तरह लिख लेंगे, बराबर दो गुना एक बटा रूट दो का वर्ग, तो एक का वर्ग एक होगा बटा रूट दो का वर्ग, तो रूट दो का वर्ग हो जाएगा दो, रूट दो गुना रूट दो क्या हो जाएगा दो, और माइनस एक है, तो दो गुना एक बटा दो हो गया, एक बटा रूट दो का वर्ग क्या हो गया, एक बटा दो, दो से दो कट गया, कितना आ गया, तो दो से दो कट गया, एक बचा, यानी एक माइनस एक, तो एक माइनस एक क्या हो जाएगा, शून्य, एक में से एक घटाएंगे तो शून्य आएगा। तो बायां पक्ष, मध्य पक्ष और दायां पक्ष तीनों शून्य आ गया है। तो अब हम लिख देंगे, क्या लिखेंगे, अतः बायां पक्ष बराबर मध्य पक्ष बराबर दायां पक्ष, यानी बायां पक्ष मध्य पक्ष के बराबर है और दा और दायां पक्ष के भी बराबर है, यानी तीनों आपस में बराबर है, क्योंकि तीनों के बराबर क्या आ गया, शून्य। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न आठ, तो प्रश्न आठ में है साइन तीस डिग्री इंटू कॉस साठ डिग्री, साइन तीस डिग्री इंटू कॉस साठ डिग्री प्लस कॉस तीस डिग्री इंटू साइन साठ डिग्री बराबर क्या सिद्ध करना है, साइन नब्बे डिग्री। तो प्रश्न है साइन तीस डिग्री गुना कॉस साठ डिग्री प्लस कॉस तीस डिग्री गुना साइन साठ डिग्री बराबर साइन नब्बे डिग्री। तो बीच में बिंदु है, इसका मतलब गुना में है, बीच में बिंदु का मतलब क्या है, गुना में है। तो बराबर के दायां तरफ साइन नब्बे डिग्री है, यानी दायां पक्ष में साइन नब्बे डिग्री है, और बराबर के बायां तरफ यानी बायां पक्ष में क्या है, साइन तीस डिग्री गुना कॉस साठ डिग्री प्लस कॉस तीस डिग्री गुना साइन साठ डिग्री। तो बराबर के बायां तरफ यानी बायां पक्ष सबसे पहले हम लेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे बायां पक्ष, बायां पक्ष बराबर, अब इसको लिख लेंगे साइन तीस डिग्री, साइन तीस डिग्री गुना कॉस साठ डिग्री प्लस कॉस तीस डिग्री गुना साइन साठ डिग्री। यह है प्रश्न, यानी बायां पक्ष। तो बीच में बिंदु है, इसका मतलब क्या है, गुना में है। तो कॉस तीस डिग्री गुना कॉस साठ डिग्री, कॉस तीस प्लस कॉस तीस डिग्री गुना साइन साठ डिग्री। तो साइन तीस डिग्री, कॉस साठ डिग्री, कॉस तीस डिग्री और साइन साठ डिग्री का मान क्या होता है? तो साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो, कॉस साठ डिग्री का मान होता है एक बटा दो, कॉस तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन बटा दो और साइन साठ डिग्री का मान होता है रूट तीन बटा दो। तो यहाँ पे सबका मान रखेंगे तो साइन तीस डिग्री यानी एक बटा दो गुना कॉस साठ डिग्री, यहाँ पे भी एक बटा दो लिखेंगे, प्लस कॉस तीस डिग्री यानी रूट तीन बटा दो गुना साइन साठ डिग्री यानी रूट तीन बटा दो, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे गुना में है तो एक गुना एक एक, दो गुना दो चार, प्लस रूट तीन गुना रूट तीन तीन, दो गुना दो चार, चार लघुत्तम लेंगे, चार लघुत्तम लेंगे तो यहाँ पे हर में चार है और उसका लघुत्तम भी चार है, तो बस अंश को लिख देंगे, यानी एक प्लस तीन, तो कितना हो गया, तीन एक चार बटा चार, तो चार बटा चार कितना होगा, चार बटा चार बराबर एक आ गया है। तो बायां पक्ष बराबर कितना आ गया, एक। अब दायां पक्ष लेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे दायां पक्ष, तो दायां पक्ष कितना है, साइन नब्बे डिग्री, साइन नब्बे डिग्री है दायां पक्ष, तो साइन नब्बे डिग्री का मान क्या होता है, तो साइन नब्बे डिग्री का मान होता है एक। देखिए साइन नब्बे डिग्री बराबर एक, तो बराबर एक लिख देंगे। तो बायां पक्ष भी एक आया है और दायां पक्ष भी एक आ गया, यानी दोनों बराबर है। इसका मतलब क्या है, दोनों बराबर है, तो हम लिख देंगे यहाँ पे अतः बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। तो सिद्ध करना था कि बायां पक्ष और दायां पक्ष यानी दोनों को बराबर सिद्ध करना था, तो सिद्ध हो चुका है क्योंकि बायां पक्ष भी एक आया है और दायां पक्ष भी एक आया है। तो इस तरह हम इसको सिद्ध करेंगे।